तो नमस्कार दूस्तु स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चनलने में एक बाफिर से तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो आई ट्याई के थूरू एड्मिशन होते हैं अनेक प्रकार की जो ट्रेड्स होती है आई ट्याई में उसके बारे में आपको जानकरी देने आपको ट्रेड्स होते हो तो उससे पहले जो लोग चनल पर नहीं हो आए वह चनल को सबस्क्राइब कर लिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिए ताकि आपको इससे लेटेस्स अब्डेट्स मिलती रहेगी तो चलिए आज का वीडियो ही शुरू करते हैं तो सबसे लिवाद और बहुत से लोग ऐसे हैं जो चीप्सिटी करना चाते हैं बडरा उनने पता नहीं कि 2 एडमिशनlor को होते दो, आज मैं आपको बताना वाला हूँ जो आइटे-डिशन वालम जो आपको जानकर ही देने वाला हूँ, उसमें प्राइवेट दियू ये था। कर सकते हैं और अनेक जो ट्रेडर्ड होती है जैसे वेल्डर हुआ डिजल मेकेनिक हुआ फीटर हुआ कोपा हुआ जो एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा है आप कोपा भी कर सकते हो यादि आपको PGDC ये DCA नहीं करना है तो आप कोपा भी नियम चेंज हो गया है आपको जदी आज भी आज आज आपको करना है तो आप आज तुरंत रेजिस्टेशन कराके आप वो ले एड्मिशन ले सकते हो पहले इसा नहीं होता था पहले क्या होता था पहले आपको रेजिस्टेशन एक बर रेजिस्टेशन कराना पड़ता था औ यह सब करना है तो आप अभी रेजिस्ट्रेशन कराके अभी चोईस फिलिंग में बेढ़ जाए तो आपको सेकंड जो राउंड आएगा उसमें आपका नाम आ जाएगा उसमें जिसे आज अलोट्मेंट फर्स्ट अलोट्मेंट हो चुकी है अब जो जितनी सीट बची उसमें जिसे अलोट्मेंट में जब उसका रिज़िसल्ट आएगा उसमें आप नाम आ जाएगा तो अभी आपको रेजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा और अपको च्वरक्राने पड़ेंगी फिर थर्ड रांड में भी एसा होगा आपको रेजिस्ट्रेशन कराके आपको जोजो के लिए भी same process है, आपको registration कराना है और just choice feeling में बेटना है जब second allotment का result आएगा, तो उसके अंदर आपका strano के लिए नाम आ जाएगा यदि second में नहीं आता है, तो आप just third में try करिए, आपका third में नाम आ जाएगा तो ये सारी same process है, I hope आपको जानकरी समझ मैं, योगी जानकरी समझ मैं ये तो वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर लिजिए और अपने दोस्तों में जादा ज्यादा share कर दीजिए तो चलिए नए वीडियो मिलते हैं, नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए, जय हिंद